Hello and welcome to Ek Dum Original YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं National Defence Academy and Naval Academy यानी NDA and NA exam जो होता है, जो कि दो फेज़ में कंडक्ट होता है, रिटन एग्जाम और इंटरव्यू एग्जाम। तो उसके अंदर आपके मार्क्स कितने आए, यानी एग्जैक्टली आपका स्कोर क्या रहा रिटन एग्जाम के अंदर या फिर इंटरव्यू के अंदर, या फिर अगर आपको दोनों के ही अंदर जाना है तो उस प्रोसीजर के बारे में हम आज बात करने वाले हैं। सो लेट्स स्टार्ट. सो शुरुआत में मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बता देता हूँ कि जो NDA एग्ज़ाम होता है वो टू स्टेज प्रोसीजर होता है, यानी दो फेज़ में जो है वो कंडक्ट होता है। सबसे पहले होता है रिटन एग्जाम और उसके बाद होता है इंटरव्यू। रिटन एग्जाम भी 900 यानी 900 नंबर का होता है, इंटरव्यू भी 900 नंबर का होता है। सबसे पहले एक कैंडिडेट को रिटन एग्जाम को क्वालिफाई करना होता है और उसके बाद जो है वो इंटरव्यू देता है। ठीक है, रिटन एग्जाम के अंदर दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन जो है मैथ्स का होता है और पेपर टू जो है वो जनरल एबिलिटी टेस्ट होता है। जब भी आपका रिटन एग्ज़ाम होता है और उसके ऑलमोस्ट तीन महीने बाद जो है आपका रिटन का रिज़ल्ट आता है। फिर उसके ऑलमोस्ट तीन महीने बाद तक जो है आपका इंटरव्यू से रिलेटेड प्रोसीजर चलता है, इंटरव्यू होता है आपका। और ऑलमोस्ट उसके तीन महीने बाद जब आपका इंटरव्यू, जो कैंडिडेट्स रिटर्न के लिए क्वालिफाई होते हैं वो जब इंटरव्यू दे के आ जाते हैं तो उसके ऑलमोस्ट तीन महीने बाद जो है आपका फाइनल रिजल्ट आता है। तो जब फाइनल आपका रिजल्ट आ जाता है उसके पंद्रह दिन बाद जो है आपके मार्क्स अपलोड किए जाते हैं, यानी ऑलमोस्ट जब आपने एग्ज़ाम दिया जाते दिया होता है तो ऑलमोस्ट उसके नाइन मंथ्स यानी नौ महीने बाद जो है आपका रिजल्ट या फिर आप जो है अपने मार्क्स देख सकते हैं। सो, हम जो है आपको N D N N A second 2016 के बारे में बताने वाले हैं। ये एग्ज़ाम जो है 18 सितंबर यानी 18 सितंबर 2016 को कंडक्ट हुआ था और इसका जो फाइनल रिजल्ट है वो फोर्टीन ऑफ जून 2017 को आया, यानी 14 जून को जो है इसका रिजल्ट आया, फाइनल रिजल्ट। और जब फाइनल रिजल्ट आता है उसके 15 दिन बाद जो है इसकी मार्क्स इन्फॉर्मेशन जो है यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड की जाती है और तभी जो है कट ऑफ भी अपलोड की जाती है। तो 30 जून 2017 को जो है फाइनल रिजल्ट आया इसका और मार्क्स इन्फॉर्मेशन भी आप वहीं से देख सकते हैं। ठीक है, तो किस तरीके से आपको देखना है अब उसके बारे में जो है हम बात करते हैं। तो आपने करना यह होता है कि जो यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है U P S C dot G O V dot in, उस पर जाना होता है। ये उसका होम पेज है और देखिए यहाँ पे एग्जामिनेशन का जो कॉलम दिख रहा है उसमें नीचे से जो है दूसरे नंबर पे मार्क्स इन्फॉर्मेशन दिख रहा है, इसके ऊपर जो है आपने क्लिक करना होता है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये नया पेज खुल जाता है और यहीं से आपको जो है अपनी मार्कशीट देखनी है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है देखिए मार्कशीट, और यहाँ पर जितने भी एग्जामिनेशन की मार्कशीट जो है यानी जिनका फाइनल रिजल्ट आ चुका होता है उनके बारे में लिखा होता है। ठीक है, और ये एक महीने तक ही वैलिड होता है, जब अपलोड किया जाता है उससे एक महीने तक। ठीक है, ये देखिए इसमें लिखा हुआ है N D A and N A second 2016 का है, 30 जून को अपलोड किया गया है और 30 जून 30 जुलाई 2017 तक जो है ये अपलोडेड रहेगा। उसके बाद ये यहाँ से रिमूव कर दिया जाएगा और तो अपने मार्क्स देखने के लिए आपको ये जो राइट साइड में दिया हुआ है क्लिक here, यहाँ पे जो है आपको क्लिक करना होता है। जैसे ही जो है आप इसके अंदर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये आ गया है नया पेज खुल के, national defence academy and naval academy second 2016। इसके अंदर जो है आपको अपनी दो डिटेल्स डालनी है, अपना रोल नंबर डालना है यहाँ पे जो कि सात डिजिट का होता है। उसके बाद जो है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है जो कि डे, मंथ और ईयर के फॉर्मेट में होगी। और उसके बाद तो एक रैंडम इमेज है, ये हर बार अलग आती है, ये आपको डालनी होती है, ठीक है। तो रोल नंबर जो है आप यहाँ पे अपना सात डिजिट का जो भी रोल नंबर है वो यहाँ पे आप डाल दीजिएगा। हमने थोड़ा हाइड किया हुआ है यहाँ पे रोल नंबर सेवन डिजिट का ही होगा वैसे। उसके बाद जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में जो है अपनी डेट ऑफ बर्थ भरी होगी वही यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भरनी है। उसके बाद जो ये रैंडम इमेज है ये तो हर बार अलग ही आती है, ये जो है आपको करेक्टली यहाँ पे भरनी है और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। बस जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं ये आपकी जो है मार्कशीट आ चुकी है और यहाँ से जो है आप अपने मार्क्स देख सकते हैं। सो यहाँ पे जो है सबसे ऊपर आपका रोल नंबर लिखा हुआ है, ये हमने थोड़ा हाइड किया हुआ है यहाँ पे। और उसके बाद जो है आपका नाम लिखा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद जो है आपका मैथ्स में कितने मार्क्स थे, उसके बाद जनरल एबिलिटी टेस्ट यानी जीएटी में कितने मार्क्स थे, और यानी आपका जो रिटर्न टोटल रहा यानी मैथ्स प्लस जीएटी मिला के जो है टोटल मार्क्स कितने आए आपके 900 में से, वो यहाँ पे लिखे हुए हैं। उसके बाद अगर आप रिकमेंड हुए होंगे जो कि इसके अंदर हुए यानी आप एसएसबी में गए होंगे तो उसके बाद जो आपका स्कोर रहा है वो एसएसबी में यहाँ पे लिखा हुआ है इसको, उसका स्कोर यहाँ पे। और उसके बाद जो है ये रिटर्न और एसएसबी का टोटल जोड़ के जो है रिजल्ट यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद उसके अंदर रिमार्क्स लिखा हुआ, अगर आप रिकमेंडेड होंगे तो रिकमेंडेड लिखा हुआ होगा और अगर नहीं होंगे तो नहीं लिखा हुआ होगा। और अगर आपका सिर्फ रिटर्न क्वालिफाई हुआ होगा, रिटर्न भी क्वालिफाई नहीं होगा तो आपका जो है उसके अंदर रिटर्न के अंदर आपके जितने भी मार्क्स होंगे वो लिखे हुए होंगे। उसके अंदर आपका ये जो एसएसबी वाले मार्क्स है ये नहीं लिखे होंगे और रिमार्क्स में आपका नोट रिकमेंडेड लिखा हुआ होगा। सो ये था प्रोसीजर कि किस तरीके से आप अपने एग्जैक्टली ये मार्क्स जान सकते हैं कि आपके एग्जैक्टली कितने मार्क्स आए हैं। और बस यही था फ़िलहाल तो इसके बारे में आज हमको आपको ये बताना था कि किस तरीके से आप अपने मार्क्स देख सकते हैं, एग्जैक्टली आपके NDA एग्ज़ाम में कितने मार्क्स आए हैं। सो, अगर वीडियो काम का लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हो सके तो शेयर भी करें। और अगर आप नए हैं, पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो इसी तरीके के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। So please subscribe and thank you for watching. Bye bye.